हेलो दोस्तों, Shaurya Academy में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। हमारी GK GS की नियमित क्लासें चल रही हैं, उसी के एक महत्वपूर्ण टॉपिक भूगोल खंड के भारत के राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभ्यारण्य के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। इसमें से काफी सारे प्रश्न प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से उठाए गए हैं और कुछ नए प्रश्नों को शामिल किया गया है। ये आपके आगामी आने वाले जितने भी एग्जाम हैं, चाहे RAILWAY हो, MPPSC हो, किसी भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं और देखते हैं आज के प्रश्नों को। आज का जो पहला प्रश्न है, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ कहां पर स्थित है? पहला प्रश्न यही बनता है कि विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? ये कौन सा है? केबुल लामजाओ। कौन सा है? केबुल लामजाओ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। केबुल लामजाओ कई बार प्रश्न पूछा गया है और ये पूछा गया है कहां पर स्थित है। कहां पर स्थित है? गोवा में, मणिपुर, महाराष्ट्र, राजस्थान। ये केबुल लामजाओ है, ये कहां पे स्थित है? ये मणिपुर में स्थित है। मणिपुर के लोकटक झील, ये नाम भी याद रखिए, लोकटक झील में केबुल लामजाओ जो विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है स्थित है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। इसकी डिटेल देख लेते हैं। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क जो है केबुल लामजाओ, ये कहां पे है? मणिपुर के लोकटक झील में स्थित है। लोकटक झील, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, लोकटक झील जो है पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील है। इसको भी याद रखिए। लोकटक झील क्या है? पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है और ये संगाई हिरण के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। तो इस तरह से इन सारे फैक्टों को याद रखिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारत का प्रथम प्रोजेक्ट tigerreserve कौन सा है? क्या प्रश्न पूछा गया है? भारत का प्रथम प्रोजेक्ट tigerreserve कौन सा है? ऑप्शन में देखिए Jim Corbett, Manas tiger reserve, Panna tiger reserve या कान्हा किसली tigerreserve. तो कौन सा है भारत का जो प्रथम प्रोजेक्ट tigerreserve है ये कौन सा है? जिम कॉर्बेट tigerreserve. कौन सा है? Jim Corbett tiger reserve. इसकी डिटेल देख लेते हैं। भारत में जो प्रोजेक्ट tigerreserve है एक वन्य जीव संरक्षण की पहल के तहत 1973 में शुरू किया गया था, तो इस फैक्ट को भी याद रखिए। और इसका जो देर उद्देश्य है tigerreserve के माध्यम से बाघों की आबादी को प्राकृतिक आवासों के माध्यम से सुरक्षा और रखरखाव को सुनिश्चित करना। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको याद रखिए। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा NATIONAL PARK कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा NATIONAL PARK कौन सा है? ऑप्शन में देखें Kanha national park, Jim Corbett national park, Hemis national park या मानस NATIONAL PARK. तो कौन सा है इनमें से? ये हेमिस NATIONAL PARK है। कौन सा है? हेमिस NATIONAL PARK। ये लद्दाख वाले क्षेत्र में है और ये हिम तेंदुए के लिए प्रसिद्ध है। तो इस तरह से इन फैक्टों को याद रखिए। इसकी डिटेल देख लेते हैं। सबसे पहला यदि पूछा जाए प्रश्न, क्या पूछा जाए, सबसे पहला राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? तो जिम कॉर्बेट NATIONL PARK है। 1936 में इसको हैली NATIONL PARK के नाम पर स्थापित किया गया था। इंपॉर्टेंट है, 1936 में स्थापित किया गया था। किसके नाम से? हैली NATIONL PARK के नाम से, भारत का पहला NATIONL PARK. उसके बाद यदि पूछा जाए सबसे बड़ा NATIONL PARK कौन सा है, तो हेमिस NATIONL PARK है। ये, ये लद्दाख वाले क्षेत्र में है और हिम तेंदुए के संरक्षण के लिए ये जाना जाता है। और यदि सबसे छोटा पूछा जाए तो साउथ बटन है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। तो तीनों फैक्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे बड़ा, सबसे पहला और सबसे छोटा। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इनको याद कर लीजिए। <clears throat> भारत में वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ था? वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कब पारित हुआ था? 1975 में, 1972 में, 1968 में, 1977 में। तो कब यह पारित हुआ था? ये 1972 में, 1972 में वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम पारित हुआ था। डिटेल देख लेते हैं इसकी। वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम 9 सितंबर 1972 को लागू हुआ था। कब लागू हुआ था? 1972 में, 9 सितंबर 1972 में लागू हुआ था। और 25 जनवरी 1973 को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत लागू करना मध्य प्रदेश पहला राज्य था। लागू करने वाला राज्य कौन सा था? मध्य प्रदेश पहला राज्य था। उद्देश्य इसका क्या था? देश के वन्य जीवों को सुरक्षा प्रदान करना, अवैध तस्करी, शिकार और उनके अवैध व्यापार को नियंत्रित करना। जनवरी 2003 में इस अधिनियम में संशोधन कर अपराधों के लिए जुर्माने और सजा को अधिक कठोर बना दिया गया है। तो इस तरह से इंपॉर्टेंट है, इस फैक्ट को याद रखिए। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सबसे अधिक NATIONL PARK हैं? कौन सा राज्य है जिसमें सबसे अधिक NATIONL PARK हैं? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या राजस्थान? कौन सा राज्य है? ये मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है और इसमें सबसे अधिक NATIONL PARK है। देख लेते हैं भारत को टाइगर स्टेट के रूप में किस राज्य को जाना जाता है? तो मध्य प्रदेश को जाना जाता है। इसमें 11 राष्ट्रीय उद्यान है। कितने राष्ट्रीय उद्यान है? 11 राष्ट्रीय उद्यान है जो सर्वाधिक हैं। बांधव राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान, घुघुआ जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान, कूनो राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, पेंच राष्ट्रीय उद्यान, संजय, सतपुड़ा और वन विहार राष्ट्रीय उद्यान। इस तरह से ये 11 राष्ट्रीय उद्यान है, तो इनको याद रखिए। अगला प्रश्न है, देश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान south Button Island national park किस राज्य में स्थित है? पहला प्रश्न यहीं पे बन जाता है, देश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो south Button Island national park. कौन सा है? South Button Island national park. और ये किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो किसमें स्थित है? ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें स्टार लगा लीजिए।
अंडमान निकोबार द्वीप समूह में देश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान South Button Island National Park स्थित है। डिटेल देख लेते हैं। भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान साउथ बटन आइलैंड राष्ट्रीय उद्यान है, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कुल नौ राष्ट्रीय उद्यान है, जिसमें South Button Island National Park जो है, ये इसका क्षेत्रफल कितना है? 0.03 वर्ग किलोमीटर है। क्षेत्रफल में ये फैला हुआ है। अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान निम्न में से कौन सा है? प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बार बार प्रश्न पूछे जा रहे हैं। कौन सा है? Simlipal national park, Corbett national park, Kanha national park या हजारी NATIONL PARK? तो कौन सा है? ये Corbett national park, Jim Corbett national park जो है भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। 1936 में ये उत्तराखंड में हेली NATIONL PARK, ये नाम भी याद रखिए, हेली NATIONL PARK के नाम से इसे स्थापित किया गया था। डिटेल देख लेते हैं। कार्बेट NATIONL PARK जो है भारत का पहला राष्ट्रीय पार्क है। स्थापना इसकी 1936 में हुई थी और इसका पहले नाम क्या था? Hailey NATIONL PARK. सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान है और सबसे छोटा साउथ बटन आइलैंड राष्ट्रीय उद्यान है। तो ये सारे के सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है, इनको नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष अंतरराष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? अंतरराष्ट्रीय जैव विविधता दिवस इंपॉर्टेंट है, कब मनाया जाता है? 22 मई को, 23 मई को, 25 मई को या 27 मई को? अभी हाल में ही मनाया गया है अंतरराष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मई को मनाया जाता है प्रतिवर्ष। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रोजेक्ट एलिफेंट भारत में किस वर्ष शुरू किया गया है? प्रोजेक्ट एलिफेंट भारत में किस वर्ष शुरू किया गया है? 1992, 1973, 1992, 1990। ये दो बार 1992 आ गया है, इसको एक बार क्रॉस कर लीजिएगा। 1992 में प्रोजेक्ट एलिफेंट भारत में शुरू किया गया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1992 ए ऑप्शन हो जाएगा। ये प्रोजेक्ट एलिफेंट के तहत भारत में एलिफेंटों की रखरखाव और उनकी आबादी को बनाए रखने के उद्देश्य से प्रोजेक्ट एलिफेंट शुरू किया गया था। इसकी डिटेल देख लेते हैं। प्रोजेक्ट एलिफेंट को 7 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को भारत सरकार पर्यावरण और वन मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया था। उद्देश्य इसका क्या था? भारतीय हाथियों को उनके आवासों की रक्षा करना और हाथियों की आबादी को बढ़ाना या बनाए रखना। इस परियोजना को गजात्मा के नाम से भी जाना जाता है। तो प्रश्न पूछा जाए कि गजात्मा के नाम से किसे जाना जाता है, तो प्रोजेक्ट एलिफेंट को गजात्मा के नाम से जाना जाता है। प्रोजेक्ट एलिफेंट के 30 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में असम के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में गज उत्सव का भी आयोजन किया गया था। तो इंपॉर्टेंट है, ये करंट अफेयर से जुड़ा हुआ प्रश्न है। गज उत्सव कहाँ मनाया गया है? तो ये आसाम के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में, और किस उद्देश्य से मनाया गया है? तो ये प्रोजेक्ट एलिफेंट के 30 वर्ष पूरे होने के उद्देश्य से या पूरे होने के उपलक्ष्य में गज उत्सव मनाया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिए।
अगला प्रश्न है 2016 में कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों में शामिल किया गया था। यह राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में है? कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को में 2016 में शामिल किया गया है और यह भारत के किस राज्य में है? अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, आसाम या त्रिपुरा? तो कौन से राज्य में है कंचनजंगा? ये सिक्किम राज्य में है। कंचनजंगा पर्वत श्रेणी में कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान है, कहां पे? सिक्किम में। <clears throat> डिटेल देख लेते हैं। भारत के सिक्किम में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान और बायोस्फीयर रिजर्व है ये। इसे जुलाई 2016 में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल किया गया था और इसका जो नामकरण पड़ा है ये कंचनजंगा पर्वत के कारण पड़ा है। कंचनजंगा नाम जो पड़ा है वो कंचनजंगा पर्वत के कारण पड़ा है। इस फैक्ट को याद रखिए। अगला प्रश्न है, वह राष्ट्रीय उद्यान जो बिग फाइव के घर के रूप में प्रसिद्ध है, यह बिग फाइव के नाम से जाना जाता है, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? काजीरंगा राष्ट्रीय national park, Jim Corbett national park, Hemis national park या मानस NATIONAL PARK? तो कौन सा है? ये काजीरंगा, काजीरंगा NATIONAL PARK है। ये आसाम में स्थित है, आसाम में स्थित है और बिग फाइव के नाम से जाना जाता है। बिग फाइव के नाम से क्यों जाना जाता है इसकी डिटेल देख लेते हैं। बिग फाइव ये भारतीय गेड़ा, रॉयल बंगाल टाइगर, एशियाई हाथी, जंगली जलभैंसा और दलदली हिरण को सामूहिक रूप से काजी, काजीरंगा के बिग फाइव के रूप में जाना जाता है। तो इंपॉर्टेंट है ये पांच प्रकार के भारतीय गैंडा, रॉयल बंगाल टाइगर, एशियाई हाथी, जंगली जलभैंसा और दलदली हिरण को सामूहिक रूप से काजीरंगा के बिग फाइव के रूप में जाना जाता है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान एक विश्व धरोहर स्थल भी है और इसे 1974 में, 1974 में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। कब राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था? 1974 में। तो इस तरह से सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है, कोई भी इसमें से पूछा जा सकता है, इनको नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम तितली उद्यान कहां पर स्थित है? प्रथम तितली उद्यान ये कहां पर स्थित है? बन्नेरघट्टा तितली पार्क बेंगलोर, राष्ट्रीय पशु उद्यान कोलकाता, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जोरहाट या उपरोक्त में से कोई नहीं। ये है भारत का प्रथम तितली उद्यान और ये कहां स्थित है? तो ये बन्नेरघट्टा तितली पार्क बेंगलोर में। कहां पे स्थित है? बन्नेरघट्टा तितली पार्क बेंगलोर में। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। <clears throat> अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान को रुडयार्ड किपलिंग की the jungle book से प्रेरित माना जाता है? कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जिसे रुडयार्ड किपलिंग की the jungle book से प्रेरित माना जाता है? पन्ना राष्ट्रीय उद्यान है, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है, पेंच राष्ट्रीय उद्यान है या बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है? तो कौन सा है? ये पेंच राष्ट्रीय उद्यान है। कौन सा है? ये पेंच राष्ट्रीय उद्यान को रुडयार्ड किपलिंग की the jungle book से प्रेरित माना जाता है।
इसकी डिटेल देख लेते हैं। पेंच tigerreserve का क्षेत्र जो है रुडयार्ड किपलिंग की प्रसिद्ध पुस्तक the jungle book की वास्तविक कहानी वाला क्षेत्र है। इसका जो नाम रखा गया है पेंच नदी के कारण, पेंच tigerreserve रखा गया है। किसके कारण? पेंच नदी के कारण। और उन्नीस सौ बानवे में इसे राष्ट्रीय उद्यान के रूप में घोषित किया गया था। तीन सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए इनको। <clears throat> फूलों की घाटी, valley of flower national park कहाँ स्थित है? फूलों की घाटी, flower of flower, valley of flower के नाम से किस NATIONAL PARK को जाना जाता है और कहाँ पे स्थित है? उत्तराखंड में, पश्चिम बंगाल में, मणिपुर में या उड़ीसा में? तो कहाँ पे स्थित है ये? उत्तराखंड में। उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में फूलों की घाटी या valley of flower national park स्थित है। डिटेल देख लेते हैं इसकी। फूलों की घाटी उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। स्थापना इसकी कब हुई थी? तो उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में भी इसे शामिल किया गया है। ये विश्व धरोहर स्थल की सूची में ये शामिल है। इस तरह से ये नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है, वर्तमान में भारत के कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? अभी वर्तमान में आज तक भारत में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? एक सौ चार, एक सौ पांच, एक सौ छह या एक सौ सात। तो कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान है भारत में? तो एक सौ छह है। अभी राष्ट्रीय उद्यानों की कुल कितनी संख्या है? एक सौ छह है। भारत में वर्तमान में एक सौ छह राष्ट्रीय उद्यान है और पाँच सौ चौवालीस, पाँच सौ चवालीस कितने हैं? वन्यजीव अभ्यारण्य। तो इन दोनों फैक्टों को नोट कर लीजिए। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? ये पूछा गया है एरिया की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? Great Rann Kutch, Rann of Kutch biosphere reserve, Nilgiri biosphere reserve, Dibru Saikhowa biosphere reserve या पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व। तो कौन सा है इनमें से? ये ग्रेट रण ऑफ कच्छ, ये गुजरात में स्थित है। ग्रेट रण ऑफ कच्छ जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है। तो इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं, यूनेस्को द्वारा मैन एंड बायोस्फीयर कार्यक्रम की शुरुआत कब से की गई थी? यूनेस्को द्वारा मैन एंड बायोस्फीयर कार्यक्रम की शुरुआत कब से की गई थी? उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर या उन्नीस सौ बानवे। तो कब से शुरुआत की गई थी? उन्नीस सौ इकहत्तर से शुरुआत की गई थी। कब से? उन्नीस सौ इकहत्तर से। डिटेल देख लेते हैं। यूनेस्को का man and the biosphere programme एक अंतर सरकारी वैज्ञानिक कार्यक्रम है। इसकी शुरुआत नाइनटीन सेवेंटी वन में की गई थी। उद्देश्य इसका क्या है? तो लोगों और पर्यावरण के बीच संबंधों में सुधार के लिए वैज्ञानिक आधार को स्थापित करना। क्या है? लोगों और पर्यावरण के बीच वैज्ञानिक आधार को स्थापित करना। यूनेस्को के वर्तमान महानिदेशक कौन है? तो ये आंद्रे एंजोले हैं। कौन है? आंद्रे एंजोले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये current affairs से जुड़ा हुआ प्रश्न है। स्थापना इसकी सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई थी यूनेस्को की, और मुख्यालय कहाँ है इसका? तो पेरिस में है। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, इनको नोट कर लीजिए।
अगला प्रश्न है, नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन में देखिए, मेघालय में, गुजरात, महाराष्ट्र या आसाम में। तो कहां पे स्थित है? ये मेघालय के जो गारो पहाड़ियां हैं, खासी गारो पहाड़ियां हैं, वहां पे नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व स्थित है। और ये जो प्रसिद्ध है ये जंगली खट्टी फल, खट्टे फलों के लिए प्रसिद्ध है। इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन में देखिए, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक या उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश या छत्तीसगढ़। तो किस राज्य में? ये तमिलनाडु, केरल और महाराष्ट्र में। तमिलनाडु बायोस्फीयर रिजर्व जो है भारत के पश्चिमी घाट में तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक राज्यों के मध्य स्थित है। डिटेल देख लेते हैं इसकी। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व जो है दक्षिण भारत के पश्चिमी घाट के नीलगिरी पर्वत में स्थित एक बायोस्फीयर रिजर्व है। कहाँ पे स्थित है? पश्चिमी घाट में। स्थापना इसकी 1986 में की गई थी और यह यूनेस्को के इंपॉर्टेंट फैक्ट है। यह यूनेस्को के man and the biosphere programme के तहत भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व है। तो ये फैक्ट भी याद रखिए, यूनेस्को द्वारा जो संचालित कार्यक्रम है man and the biosphere programme के तहत यह भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व है। इसके अलावा दुनिया की आठ जैव विविधता स्पॉट में से एक माना जाता है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। अन्नामलाई tigerreserve किस राज्य में स्थित है? ये भी नीलगिरी पहाड़ी जो अभी प्रश्न पहले हम चर्चा कर चुके हैं उसी से संबंधित है। अन्नामलाई tigerreserve किस राज्य में स्थित है? यहाँ पे ऑप्शन में देखिए, केरल, कर्नाटका, महाराष्ट्र या तमिलनाडु। तो किस राज्य में? ये केरल में स्थित है। ये भी पश्चिमी घाट के नीलगिरी पर्वत श्रेणी में नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का ही हिस्सा है। इसको देख लेते हैं। अन्नामलाई tigerreserve जो है दक्षिण भारत के पश्चिमी घाट के नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है। तो इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिए। कहां पे है? केरल राज्य में। अगला प्रश्न है, साइलेंट वैली NATIONAL PARK भारतीय राज्य में स्थित है। साइलेंट NATIONAL PARK जो है, साइलेंट वैली NATIONAL PARK किस भारतीय राज्य में स्थित है? ऑप्शन में देख लेते हैं, केरल में, कर्नाटका, महाराष्ट्र या तमिलनाडु में। तो कौन से राज्य में स्थित है? ये केरल में ही स्थित है। साइलेंट वैली NATIONAL PARK किस राज्य में स्थित है? केरल में। डिटेल देख लेते हैं इसकी। केरल में साइलेंट वैली NATIONAL PARK स्थित है। ये एक राष्ट्रीय उद्यान है। ये नीलगिरी पहाड़ियों में स्थित है। सा-, शांत घाटी को उन्नीस सौ चौरासी में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था, लेकिन औपचारिक रूप से इसे उन्नीस सौ पचासी में शुरुआत किया गया या उद्घाटित किया गया। तो यदि पूछा जाए कि औपचारिक रूप से कब इसका उद्घाटन हुआ तो उन्नीस सौ पचासी में। घोषणा कब हुई थी राष्ट्रीय उद्यान बनने की? तो ये हुई थी उन्नीस सौ चौरासी में।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में दंपा tigerreserve स्थित है? दंपा tigerreserve किस राज्य में स्थित है? मिजोरम में, कर्नाटक में, महाराष्ट्र में या तमिलनाडु में? कौन से राज्य में स्थित है? ये मिजोरम में। दंपा tigerreserve किस राज्य में स्थित है? मिजोरम में। दंपा tigerreserve मिजोरम का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है, तो इस फैक्ट को भी याद रखिए। 1985 में इसे अधिसूचित किया गया था और उन्नीस सौ चौरानवे में इसे tigerreserve घोषित किया गया था। तो ये फैक्ट्स इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। सबरीमाला एक हिंदू तीर्थ स्थल है, ये किस बाघ अभ्यारण्य क्षेत्र में स्थित है? सबरीमाला कई बार न्यूज में रहा है, ये एक हिंदू तीर्थ स्थल है और ये किस बाघ अभ्यारण्य क्षेत्र में आता है? बांदीपुर, कान्हा, पेरियार या पन्ना? तो कौन से बाघ अभ्यारण्य क्षेत्र में आता है? तो ये पेरियार, केरल में स्थित है, पेरियार बाघ अभ्यारण्य क्षेत्र में आता है। डिटेल देख लेते हैं। सबरीमाला मंदिर भारत के केरल राज्य में पतनमतिट्टा जिले के पेरियार टाइगर अभ्यारण्य के में सबरीमाला पर्वत पर स्थित एक महत्वपूर्ण मंदिर परिसर है। कहां पे स्थित है? सबरीमाला पर्वत में। नेक्स्ट देख लेते हैं, मध्य प्रदेश में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। ये आजकल लास्ट क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, कहां पे स्थित है? पूछा गया क्वेश्चन है MPPSC में। मंडला, शिवपुरी, खंडवा या सीधी? तो कहां पे स्थित है? ये मंडला में स्थित है। मध्य प्रदेश में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहां पे स्थित है? मंडला में। डिटेल देख लेते हैं इसकी। मध्य प्रदेश में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान मंडला जिले में स्थित है। इसे राष्ट्रीय उद्यान जीवाश्म के रूप में पौधे हैं। इस राष्ट्रीय उद्यान में जीवाश्म रूप में क्या है? पौधे हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में हुई थी। पॉइंट टू सेवेंटी वर्ग किलोमीटर में फैला इस उद्यान में भूतल जीवाश्म रखे गए हैं, जिसमें 40 मिलियन से लेकर 150 मिलियन वर्ष पुराने पौधों के जीवाश्म रखे गए हैं। तो इंपॉर्टेंट है, 40 मिलियन से लेकर 150 मिलियन वर्ष पुराने पौधों के जीवाश्म रखे गए हैं। आज की हमारी क्लास यहीं समाप्त होती है। हमारी GK GS की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, जिसमें history, geography, polity, current affair, science और महत्वपूर्ण टॉपिक जो बन सकते हैं उन सभी क्लासों को कवर कराया जा रहा है। और इसी तरह के टॉपिक के साथ फिर आगे मिलते हैं। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।